उतर प्रदेश में समाजवादी पाटी से नाता तोड़ने के बाद अपना दल कमेरावादी किनेता पलवी पटेल यूपी के सियासी समर में कूत पड़ी हैं पलवी पटेल और असदुदीन ओवाईसी के गड़ बंधन पीडियम ने यूपी की साथ लोगसभा सीटों के लिए उमीदवारों के नाम की घोशना कर दिये पलवी पटेल और ववैसी के गड़ बंधन ने उमीदवारों की सूची जारी की इसमें पीडियम यानी पिछडा दलित और मुसलिम फॉर्मूले को ध्यान में रखा गया है इस सूची में एक उमीदवार मुसल्मान है पीडियम मोर्चा की ओर से जारी की गई सूची में बरिली लोकसबा सीट से सुभाष पटेल को उमीदवार बनाये गया है इसके इलाबा हाथरस लोकसबा सीट से जैवीर सिंग धनगर, फिरोजबाद से प्रेम दत्त बगेल, राइबरिली से मुसलिम उमीदवार हाफिज मुहमद मोबीन, भदोही से प्रेम चंद बिन, फतेपूर सीट से राम किशन पाल और चंदौली से जवाहर बिन्द को टिक पलवी पटेल ने यहां से मुसलिम प्रत्याशी हाफिज मुहमद मोबीन को टिकर दिया है, पलवी पटेल ने समाजवादी पार्टी से गडबंधन तोड़ने के बाद लोकसबा चुनाव के अपनी उमीदवारी की घोशना की थी, जिसके बाद उन्होंने अखिलेश याद पलवी के लिए मुश्किल एकणी कर दिया है, दरसल राजी सपा चुनाव के दौरान पलवी पटेल और सपा ध्यक्ष अखिलेश यादव के बीच कडवाहट बढ़ गई थी, जब पलवी ने खुलेयाम सपा पर PDA की उपेक्षा कारोप लगा दिया था, और सपा उमीदव के समत्थन में वोट देने से इंकार तक कर दिया था, वोटिंग के दिन उनकी और सपा ध्यक्ष से फोन पर तीकी बहस भी हुई, जिसके बाद अखिलेश यादव नाराज दिखाई दिये, विवाद के बाद अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फरेंस कर सफाई दी कि पल गडबंदन धन का पालम करते वज मजबूची से चली रहे थे, लेकिन सब को पता है और आप लोगों ने देखा भी कि कैसे एक प्रेस कॉन्फरेंस के माध्य हम से हमको अलग कर दिया गया, तो जब एकदम से हमको धोका दिया गया और एकदम से हमसे किनारा कर लिया गया, तो ऐसे में हम क्या करते, अगर उन पे हमारी डिपेंडेंसी रहती तो साथवे चरण के बाद हमको पता चलता इस असलियत का कि हम गडबंदन में नहीं है, लेकि यह हमने तो कहा ही था कि अगर समाजबादी पार्टी ने हमसे गडबंदन से रुक अलग कर लिया है, तो इं नितिक दल हैं, ऐसे में अगर चुनाव में हम भाग नहीं लेंगे, तो फिर हम अपने पार्टी को आके कैसे बढ़ाएंगे? क्या गुल खिलाएगा? ये तो देखने वाली बात होगी, NBT Online की रिपोर्ट